लगातार सोयाबीन की बढ़ रही पैदावार, लेकिन घट रहा उत्पादन। दरअसल राजस्थान के प्रतापगढ़ की एकमात्र ए श्रेणी की कृषि उपज मंडी में खरीफ की उपज आने लगी है। जिले में गत वर्षों से सोयाबीन की फसल में उत्पादन में कमी के कारण अब किसानों ने मक्का को प्राथमिकता देनी शुरू की है। इस वर्ष भी सोयाबीन का लक्ष्य कम किया है, जबकि मक्का का लक्ष्य बढ़ाया गया है। इसके तहत गत सालों में सोयाबीन का रकबा डेढ़ लाख हेक्टेयर तक हो गया था, जबकि मक्का का रकबा कम था। कांठल का वातावरण सभी फसलों के लिए उपयुक्त माना गया है। ऐसे में यहाँ गत डेढ़ दशक से सोयाबीन का रकबा लगातार बढ़ा है, जिससे शुरुआती वर्षों में यहाँ अच्छा उत्पादन भी हुआ, लेकिन लगातार एक ही फसल की बुआई करने से कुछ वर्षों से सोयाबीन के उत्पादन में कमी आने लगी और इसका परिणाम ये हुआ कि किसानों को लागत भी नहीं मिल पा रही। वहीं कृषि विशेषज्ञों का कहना है कि खेतों में फसल चक्र अपनाना आवश्यक है, जिससे खेत की क्वालिटी बनी रहती है। इस कारण कृषि विभाग के साथ किसानों ने भी सोयाबीन के स्थान पर मक्का की बुआई पर अब जोर दे रहे हैं। विभाग ने इस वर्ष मक्का का रकबा तैंतालीस हजार हेक्टेयर में किया है, जबकि सोयाबीन का रकबा कम करते हुए एक लाख चालीस हजार हेक्टेयर में किया गया है। इसी प्रकार मूंगफली और उड़द का रकबा भी बढ़ाया गया है। पहले करीब डेढ़ दशक से अधिक समय से जिले में सोयाबीन की खेती लगातार बढ़ती जा रही है। एक ही प्रकार की फसल बुआई से जहां मिट्टी में पोषक तत्वों की कमी हो रही है, वहीं सोयाबीन में भी पोषण में कमी आने लगी है, जिससे सोयाबीन के उत्पादन में भी कमी देखने को मिली है। एक ही प्रकार की फसल लगातार बोने से फसल में पोषक तत्व विशेष की कमी हो जाती है, जिससे उत्पादन पर तो असर पड़ता ही है और क्वालिटी भी प्रभावित होती है। गौरतलब है कि खरीफ की फसल में सत्तर फीसद रकबा सोयाबीन का होता है। कांठल में पिछले डेढ़ दशक से अधिक समय से सोयाबीन की फसल बोई जाने लगी है। प्रतिवर्ष सोयाबीन की फसल बोने से कई पोषक तत्वों में कमी आ चुकी है। लगातार सोयाबीन की फसल बुआई से जिंक, आयरन, नाइट्रोजन, फास्फोरस की कमी हो गई है। कई इलाकों में पोटाश की भी कमी देखने को मिली है। Bureau report, market times TV.